Hello friends, welcome to my YouTube channel दोस्तों आज की वीडियो में आप सभी students के लिए double good news जियां दोस्तों आप में से जो भी students December 2022 time and examinations के लिए appear करने वाले हैं दोस्तों इगनू की तरफ से दो नए notifications जारी किये गए हैं जो कि आप सभी students के लिए एक good news का काम करने वाले हैं इसलिए friends वीडियो को बिल्कुल भी miss ना करें साथी दोस्तों आप सभी से मेरी request है अगर आप हमारे YouTube चैनल पर फर्स टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए सब्सक्राइब करके पास में notification बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले सो स्टार्ट करते हैं आपके double good news से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि December 2022 टाम एंड एक्जामनेशन के लिए इगनू की तरफ से latest revised tentative date sheet इगनू की website पे upload कर दी गई है आप इसे जरूर चेक कर लिजेगा देखे दोस्तों जैसे जैसे tentative date sheet आती है अगर उसमें कोई भी changes आपको नजर आते हैं तो आप इगनू को mail कर सकते हैं और फिर उसके बाद में एक नई date sheet जारी की जाती है अगर आपके कोई paper class हो रहे हैं और वो group में से belong नहीं करते हैं तो आप इनके लिए apply कर सकते हैं और finally जब सभी changes रो जाते हैं तो एक final date sheet जारी कर दी जाती है अभी आपके examinations 2nd of December से start होंगे तो आप ये समझ लिजे कि next week इगनू की तरफ से एक final date sheet जारी कर दी जाएगी जो double good news जारी की गई है उसमें जो पहला है वो है आपके December 2022 time and examinations के लिए जो online examination form जारी किया गया था उसकी last date थी 31st October तक without late fees उसे इगनू की तरफ से extend करके और 10 नौंबर तक कर दिया गया आप में से काफी ऐसी students हैं जिनोंने June 2022 time and examinations के लिए appear किया था और आपके results pending में थे तो आप अभी 10 नौंबर तक भी अपना examination form fill up कर पाएंगे बिना किसी late fees के जो second good news है वो है आपके assignment submission के लिए इगनू की तरफ से आपके assignment submission के लिए भी 31st October तक last date को extend किया गया था लेकिन 31st October को ही एक नया notification जारी किया गया है जिसमें आपकी last date को further extend करके 30 नौंबर तक कर दिया गया अभी आप अपने assignments 30 नौंबर तक online या फिर offline जमा करवा सकते हैं आप मेंसे काफी ऐसे भी students हैं जिन्होंने June 2022 time and examinations के लिए अपने assignments जमा करवाये थे आप इगनू Igram page पे complain कर सकते हैं या अपने regional center से contact कर सकते हैं अगर आपका assignment submission status अभी तक update नहीं हो पाया है तो आप सभी को मैं बता दू कि आप अपने assignments अभी फिर से जमा करवा दीजे क्योंकि जो assignments June 2022 time and examinations के लिए valid थे वही assignments December 2022 time and examinations के लिए valid रहेंगे कुछ ऐसे courses हैं जिनके लिए वो assignments change हो जाते हैं तो आप एक बार अपने assignments जरूर चेक कर लिजेगा और जिन भी students को अपने assignments बनाने में कोई भी problems होती है तो आप directly मुझे WhatsApp पे contact करके अपने assignments के लिए solution PDF या फिर handwritten scan PDF या फिर handwritten assignments के लिए भी order कर सकते हैं तो दोस्तो आज की वीडियो में इतना ही आशा करता हूँ आपको ये information पसंद आयोगी फ्रेंट्स वीडियो को लाइक करने के साथ साथ maximum share जरूर कर दिजेगा साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को फोलो कर लिजे और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे सब्सक्राइब करके पास में नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले तैंक ये फ्रेंट्स